Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज का ये वीडियो है, ये है विवेकानंद के सामाजिक विचार के बारे में ये वीडियो। विवेकानंद सामाजिक सुधारों के प्रति सजग और इस संबंध में उनके विचार स्पष्ट थे। उनके हृदय में एक आंधी थी और वे भारत को जगाना तथा ऊपर उठाना चाहते थे। सामाजिक कार्यों के प्रति उनकी लगन इसी तथ्य से स्पष्ट है कि उनका आग्रह था कि सामाजिक सेवा कार्यों को आध्यात्म साधना के एक महत्वपूर्ण अंग के रूप में स्वीकार किया जाना चाहिए। तो उनका ये कहना था कि जो सामाजिक कार्य हैं, उनको आध्यात्मिक साधना के एक महत्वपूर्ण अंग के रूप में क्या करना चाहिए, स्वीकार किया जाना चाहिए। विवेकानंद ने, स्वामी विवेकानंद जी ने भारतीय समाज, सामाजिक व्यवस्था का गहन अध्ययन करके सामाजिक विषमताओं और बुराइयों के उन्मूलन के उपाय बताए। वे सामाजिक संगठनों और सामाजिक मामलों में धर्म को सम्मिलित करने के विरुद्ध थे और इसी कारण वे जाति पात जात पात संप्रदायवाद और छुआछूत तक छुआछूत सब तरह की विषमताओं के विरुद्ध थे। उनके मुख्य सामाजिक विचारों को निम्नलिखित शीर्षकों में वर्णित किया जा सकता है। तो विवेकानंद क्या था कि विवेकानंद का सामाजिक व्यवस्था का क्या गहन अध्ययन किया, वो क्या समाज में जो विषमताएँ थी और बुराइयों के उन्मूलन के उपाय बताए। वे सामाजिक संगठन और सामाजिक मामलों में धर्म को सम्मिलित करने के विरुद्ध थे। इसी कारण वो जात पात, संप्रदायवाद और छुआछूत सब तरह की विषमताओं के क्या थे, विरुद्ध थे। उनके जो सामाजिक विचार है उनको निम्नलिखित शीर्षकों में वर्णित किया जा, जा सकता है। फर्स्ट हो गया रूढ़िवाद और अस्पृश्यता। विवेकानंद अनटचेबिलिटी। विवेकानंद ने भारतीय समाज में व्याप्त अस्पृश्यता और रूढ़िवाद की तीव्र आलोचना की। रूढ़िवाद को उन्होंने रसोई धर्म और अस्पृश्यतावाद कहकर उसकी भर्त्सना की। वे जातियों को उच्चता व निम्नता के भेद को उच्चता व निम्नता के भेद को मिटाना चाहते थे। वे कहते थे कि तुम्हारे मन में जो ईश्वर स्थित है वही मेरे मन में है, मन में मन में भी। फिर यह भेदभाव क्यों, यह असमानता क्यों, यह ऊंच नीच की भावना क्यों? वे उच्च जातियों द्वारा निम्न जातियों पर किए जाने वाले शोषण के विरुद्ध थे। अस्पृश्यता को सामाजिक जीवन पर एक कलंक कलंक है। अनटचेबिलिटी क्या है, एक सामाजिक जीवन पर क्या है, कलंक है। हमारा लक्ष्य है, लक्ष्य अस्पृश्यता की उस दीवार को गिराना है और विविधता के बीच क्या करना है, एकता स्थापित करना है।
दूसरा हो गया दलितों का उत्थान। स्वामी जी क्या थे? जाति प्रथा के विरोधी तथा गरीबों और दलितों के लिए उनके हृदय में क्या थी? असीम सहानुभूति थी। वे अमीर व गरीबों के भेद को ठुकराकर दलितों को सीने से लगाने के संदेश देते थे और अपने कर्ममय जीवन में अपने मिशन में उन्होंने यह करके भी दिखाया। उनकी ललकार थी गरीब और अभावग्रस्त, पीड़ित और पद दलित सब आओ हम सब रामकृष्ण की शरण में हैं। तीसरा हो गया बाल विवाह विरोधी। विवेकानंद ने बाल विवाह की भर्त्सना की और कहा, जिस प्रकार, जिस प्रथा के अनुसार अबोध बालिकाओं का पाणिग्रहण होता है, उसके साथ में किसी प्रकार के संबंध रखने में असमर्थ हूँ। बाल विवाह से असामयिक संतानोत्पत्ति होती है और अल्पायु में संतान धारण के कारण हमारी जो स्त्रियाँ स्त्रियाँ हैं वो अल्पायु हो जाती हैं। चौथा हो गया जाति प्रथा का विरोधी। विवेकानंद ने प्रचलित जातिवाद को देश और समाज के लिए हानिकारक मानते हुए कहा है कि जाति भेद केवल एक सामाजिक विधान है, जिसकी उपयोगिता पूर्ण पूर्व में चाहे जो भी रही हो, अब तो वह भारतीय वायुमंडल में दुर्गंध फैलाने के अतिरिक्त कुछ नहीं करती। जाति भेद का नाश तभी संभव है जब लोग अपने खोए हुए सामाजिक व्यक्तित्व को पुनः प्राप्त करेंगे। विवेकानंद पुरोहितों के कर्मकांड और परंपरावादी ब्राह्मण के पुरातन अधिकारवाद के सिद्धांत के के विरोधी थे। उन्होंने पुरोहित धर्म की कटु शब्दों में निंदा की, क्योंकि उससे सामाजिक अत्याचार को, को कायम रखने में सहायता मिलती थी और जनता की उपेक्षा होती थी। उन्होंने परंपरावादी ब्राह्मणों के पुरातन अधिकारवाद के सिद्धांत का खंडन किया, क्योंकि यह सिद्धांत शूद्रों अर्थात देश की बहुसंख्यक जनता को वैदिक ज्ञान के लाभ से वंचित करता है और उसके अनुसार सभी मनुष्य, उनके अनुसार क्या है कि सभी मनुष्य समान है और सभी को आध्यात्मिक अनुभूति तथा परम ज्ञान का अधिकार है। देन हो गया पांचवा हो गया यूरोपीकरण का के विरोधी। स्वामी विवेकानंद सामाजिक जीवन में यूरोप का अनुसरण करने की कटु कटु आलोचना की। इस संबंध में उन्होंने लिखा है, हमें अपनी प्रकृति के अनुसार ही विकसित होना चाहिए। विदेशियों ने जो जीवन प्रणाली हमारे ऊपर थोप दी है, उसके अनुसार चलने का प्रयत्न करना व्यर्थ है। ऐसा करना असंभव भी है। परमात्मा को धन्यवाद है कि यह असंभव है। हमें तोड़ मरोड़ कर अन्य राष्ट्रों की आकृति का नहीं बनाया जा सकता है। मैं अन्य जातियों की संस्थाओं की निंदा नहीं करता।
वे उनके लिए अच्छी हैं, किंतु हमारे लिए अच्छी नहीं हैं। यदि मान भी लिया जाए कि आप पश्चिम की नकल कर सकते हैं तो आप उसी क्षण मर जाएँगे, आप में जीवन शेष नहीं रह जाएगा। एक सरिता का उस सरिता का उस समय उद्गम हुआ जब काल का प्रारंभ भी नहीं हुआ था और मानव इतिहास के करोड़ों युगों को पार करती हुई बहती चली आई है। क्या आप उस सरिता को पकड़कर उसके उद्गम हिमालय के किसी हिमनद की ओर मोड़ देना चाहते हैं? चाहे वह संभव भी हो हो सके, किंतु आपके ये अपना आपके लिए अपना यूरोप यूरोपीकरण करना असंभव है। तो यूरोपीकरण के विरोधी थे स्वामी जी, तो उन्होंने ये कहा था कि भारतीयों का क्या नहीं होना चाहिए, यूरोपीकरण नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो उन देशों के लिए ये ठीक हो सकती है, मगर भारतीयों के लिए यूरोपीकरण ठीक नहीं है। देन हो गया सातवां हो छठवां हो गया नारी समानता के लिए प्रयत्न। विवेकानंद जी का यह अडिग विश्वास था कि प्रत्येक राष्ट्र को अपने स्त्री जाति का पूरा सम्मान करना चाहिए। जो देश स्त्रियों का आदर नहीं करते, वे कभी उन्नति नहीं कर पाए और न भविष्य में ही कर सकेंगे। एक इस देश में स्त्रियों की निंदा की गई है, उनकी उन्नति के लिए कोई प्रयास नहीं किए गए। हमारी प्राचीन मान्यताओं में नारी को शिक्षा एवं अन्य क्षेत्रों में पुरुषों के समान अधिकार प्राप्त थे। फलस्वरूप मैत्रेयी और गार्गी जैसे विदुषी स्त्रियाँ पैदा हुई। जब उन पर सार्वजनिक जीवन में भाग लेने पर प्रतिबंध लगा दिया तो समाज का पतन होने लगा। जहाँ पर स्त्रियों का सम्मान नहीं होता वे दुखी रहते वे दुखी रहती हैं स्त्रियाँ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो हो गया स्वामी विवेकानंद के सामाजिक विचार के बारे में। Thanks for watching this video. If you like this video, please subscribe my channel and like, share and comment on this video.